हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार, राम राम। आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है। दोस्तों, आज हम राजस्थान में एक नई भर्ती के संबंध में आपसे चर्चा करने वाला हूं। आप देख सकते हैं राजस्थान लोक सेवा आयोग के द्वारा एक नया NOTIFICATION है वो 27 नवंबर 2021 को है वो जारी किया गया है। विस्तृत विज्ञापन ये है, इसके बारे में आज हम जानकारी प्राप्त करेंगे कि कौन सी पोस्ट के लिए वैकेंसी आई है, कितनी पोस्टों पे आई है, कब से आवेदन करना है, आवेदन किसके माध्यम से होगा, syllabus क्या होगा, सिलेक्शन प्रोसेस क्या रहेगी, लास्ट डेट क्या है, फीस क्या है, शैक्षिक योग्यता क्या है, इस प्रकार से जो वेतन सैलरी के बारे में या पाठ्यक्रम के संबंध में संपूर्ण जानकारी आज है हम इस वीडियो में प्राप्त करने की कोशिश करेंगे। तो दोस्तों, अगर आप पहली बार हमारे चैनल पर विजिट कर रहे हैं तो इस चैनल को लाइक, शेयर और कमेंट जरूर करें। शुरू करते हैं आज का ये वीडियो। सबसे पहले मैं बता देता हूं कि यह भर्ती है, आप देख सकते हैं कि असिस्टेंट स्टैटिस्टिकल ऑफिसर यानी कि सहायक सांख्यिकी अधिकारी, सहायक सांख्यिकी अधिकारी आयोग द्वारा आर्थिक एवं सांख्यिकी विभाग जो राजस्थान है, इसमें एएसओ जिसे हम स्टैटिस्टिकल जो ऑफिसर बोलते हैं, असिस्टेंट स्टैटिस्टिकल ऑफिसर, इसके 218 पदों पे वैकेंसी है वो निकाली गई है। आप इसमें देख सकते हैं। इसमें कैटेगरी वाइज मैं बात करूं तो नॉन टीएसपी पे में इसमें 203 पद है और टीएसपी क्षेत्र में इसमें टोटल 15 पोस्ट हैं। आप इसके अलावा कैटेगरी वाइज भी पोस्ट हैं यहाँ पर देख सकते हैं। भूतपूर्व सैनिकों के लिए 25 पद है वो रिजर्व रखे गए हैं, तो आप रिजर्वेशन की सीटें भी यहाँ देख सकते हैं। इसके अलावा आगे इसमें जो जानकारी विशेष जो रूल्स है वो यहाँ पर बताए गए हैं। अब मुख्य रूप से बात कर लेते हैं जो शैक्षिक योग्यता है। सबसे पहले हम बात करते हैं अनिवार्य शैक्षिक योग्यता के संबंध में। शैक्षिक योग्यता में सबसे पहले बताया गया है कि at least a second class master degree mathematics, statistics, economics और कॉमर्स, और जहां आ जाता है तो इसका मतलब होता है अथवा, मतलब दोनों में से एक, या इसमें और यहां भी आ गया है master degree in any of the above subject with 1 year diploma in statistics from recognised university established by law of India. अब आगे नंबर 2 पे है, एक तो ये तो हो गई कि आपकी जो शैक्षिक जो क्वालिफिकेशन है वो क्या चाहिए, आपने समझ, आप समझ गए होंगे क्या कि इसमें क्या चाहिए। नंबर 2 है ओ लेवल, ओ और higher level certificate course conducted by DOE ACC under control of the department of electronics government of India, या मतलब और certificate course on computer concept by NIELIT, यानी कि आपको एक कंप्यूटर का डिप्लोमा है वो भी आपके पास में होना चाहिए, जो यहाँ पर दिया गया है। नंबर 2 पे कंप्यूटर डिप्लोमा की बात हो रही है, तो इनमें से आपको कम से कम है एक कंप्यूटर का डिप्लोमा अनिवार्य है। और शैक्षिक योग्यता की क्वालिफिकेशन की बात करें तो इसमें आपको जो एक नंबर है इसमें मास्टर डिग्री के संबंध में डिप्लोमा या डिग्री के बारे में बात की गई है, तो इनमें से आप किसी एक सब्जेक्ट से पास आउट होनी चाहिए, तो इसमें लिख रखा है। आगे मैं बात करूं तो working knowledge of Hindi written in Devanagari script and knowledge of Rajasthan culture, यानी कि राजस्थान की संस्कृति और जो हिंदी है जो देवनागरी लिपि है हिंदी भाषा की, उसका नॉलेज आपको होना चाहिए। अब शैक्षिक अर्हता संबंधी प्रावधान है वो क्या है, अगर आप अंतिम वर्ष की परीक्षा में शामिल हुए हैं तो भी दोस्तों आप इसमें आवेदन है वो कर सकते हैं, इसमें स्पष्ट रूप से लिखा हुआ है। अब वेतन की बात करें तो दोस्तों वेतन भी इसमें काफ़ी अच्छा वेतन रहने वाला है। रनिंग पे बैंड एल ग्यारह यानी ग्रेड पे बयालीस सौ की वैकेंसी है, काफ़ी अच्छा वेतन आपको यहाँ पर मिल रहा है। और आयु सीमा की बात करें तो आयु सीमा भी इसमें काफ़ी अच्छी आयु सीमा आपको मिल रही है, यानी कि एक एक दो हज़ार बाईस से आपकी आयु की गणना की जाएगी और आपकी आयु यानी कि उम्र अगर 18 से 40 साल के बीच में है तो आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं। और रिजर्वेशन जो कैटेगरीज है इनको अलग से इसमें छूट है वो दी गई है। अब हम आगे बात करते हैं, इस प्रकार आप यहाँ पर देख सकते हैं कि कौन सी कैटेगरी को कितनी छूट है वो दी गई है, तो आप इसमें आसानी से देख सकते हैं अपनी कैटेगरी में। जैसे कि आप यहाँ पर देखते हैं कि जो अनुसूचित जाति जनजाति यानी S S T O B C और M B C E W S इनको पाँच वर्ष की छूट है। इनके अलावा राजस्थान की, ये पुरुषों की बात कर रहा हूँ मैं, अब ये महिलाओं की बात करें तो महिलाओं में इन कैटेगरीज को दस वर्ष की छूट है यहाँ पर मिल रही है, तो इनको भी काफ़ी छूट है वो कही जा सकती है, आप यहाँ पर देख सकते हैं। और सामान्य जो वर्ग की महिलाएं हैं उनको पाँच साल की छूट है वो यहाँ पर दी गई है, ठीक है। तो आप यहाँ पर छूट जो दी गई है इनको आसानी से देख सकते हैं। विडो और विच्छिन्न यानी परित्यक्ता यानी तलाक वाली जो महिलाएं हैं उनके लिए अधिकतम आयु का कोई प्रावधान नहीं है। आगे मैं बात करूं तो इसमें सामान्य रूल्स है वो यहाँ पर बताए गए हैं। अब आप यहाँ देखते हैं चयन प्रक्रिया, तो चयन प्रक्रिया इसमें प्रतियोगी परीक्षा के माध्यम से किया जाएगा। परीक्षा का स्थान के संबंध में जल्द ही आपको सूचना दे दी जाएगी। परीक्षा योजना और पाठ्यक्रम है, आपकी परीक्षा ऑनलाइन या ऑफलाइन दोनों में से कोई एक ली जा सकती है। सभी वस्तुनिष्ठ प्रकार के प्रश्न है उसमें आएंगे। और आवेदन की अवधि की बात करें तो इसमें आपकी जो आवेदन की अवधि है वो एक दिसंबर 2021 से 20 दिसंबर 2021 तक है, यानी आप एक दिसंबर से 20 दिसंबर के मध्य इसमें आवेदन है कर सकते हैं। अब हम बात करते हैं आवेदन की प्रक्रिया के संबंध में, तो इसमें आप आवेदन है वो S S O I D के माध्यम से कर सकते हैं और राजस्थान के स्टूडेंट्स है वो एस एस ओ से आवेदन करना काफ़ी भली भांति है वो जानते हैं, तो इनको बार बार बताने की आवश्यकता नहीं है। एकदम सिंपल प्रक्रिया है, इस वेबसाइट पे जाना है और अपना S S O I D आपने नहीं बनाई है तो नहीं बना लेना है और एकदम सिंपल प्रोसेस है। उसके बाद में उसके अंदर जो रिक्रूटमेंट पोर्टल है यानी कि भर्ती पोर्टल है उसके अंदर जाओगे तो आपको ए एस ओ के नाम से जो भर्ती पोर्टल है वो मिल जाएगा, वहां पर जाकर आप इसका आवेदन फॉर्म है वो भर सकते हैं। आगे हम बात करें तो इसमें जो आपका पाठ्यक्रम है इस, इसके बारे में बताया गया है कि कौन सा मैटर है कितना आएगा। तो यहाँ पैटर्न बताया गया है कि टोटल यहाँ पर आपको मतलब सौ क्वेश्चन देखने को मिलेंगे और सौ ही मार्क्स होंगे और दो घंटे का टाइम है आपका मिलेगा इसमें, जिसमें से सबसे पहला है जनरल नॉलेज जो मात्र तीस नंबर का आएगा और इसके अलावा जो आपका स्टैटिक्स, इकोनॉमिक्स और मैथमेटिक्स है वो आपके सत्तर नंबर का आएगा, यानी दोनों मिलाकर सौ मार्क्स का आपका पेपर है होने वाला है। तो इसमें जो आपका सब्जेक्ट है वो अच्छा इसमें पोर्शन है वो जाने वाला है, तो आप अच्छी तैयारी करके इसमें सिलेक्शन है वो ले सकते हैं। टोटल सौ क्वेश्चन आएंगे, वन, वन बाई थर्ड आपकी नेगेटिव मार्किंग है वो रहने वाली है, और मिनिमम क्वालिफाइंग मार्क्स चालीस प्रतिशत मार्क्स यहाँ पर लेकर आने कंपलसरी है, तो ये भी आप ध्यान रखें। आगे मैं बात करूँ तो जो इसका एग्जाम लेवल रहेगा वो आपके मास्टर डिग्री यानी कि पोस्ट ग्रेजुएशन एमए या एम कॉम, मतलब कि पोस्ट ग्रेजुएट है, पीजी लेवल का जो आपका है वो पेपर है वो रहने वाला है। स्टैंडर्ड की बात करें तो परीक्षा शुल्क के बारे में बात करें तो परीक्षा शुल्क यहाँ पर आप देख सकते हैं कि जो क्रीमीलेयर और जनरल है उनके लिए साढ़े तीन सौ रुपये और इनके अलावा जो ओबीसी, ईडब्ल्यूएस, एमबीसी इनके लिए ढाई सौ रुपये और जिनकी आय ढाई लाख रुपए से कम है वार्षिक उनकी फीस है वो मात्र डेढ़ सौ रुपये आपको पे करनी है। इसके अलावा ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म भरने से संबंधित समस्त जानकारी ये आपको यहाँ पर दी गई है, तो आप इसे देख सकते हैं। इसका ऑफिशियल NOTIFICATION है उसको ज़रूर देखें, क्योंकि जब भी आप किसी भी भर्ती के लिए आवेदन करते हैं तो सबसे ज़रूरी होता है कि आप उसका भर्ती का जो NOTIFICATION है सबसे पहले उसे पढ़ें। तो ये आपका दायित्व बनता है ताकि आप उसकी जो रूल्स हैं उनको पूरी तरह से समझ सकें और उन्हीं के अनुसार तैयारी करके आप उसमें सिलेक्शन है वो पास करें। तो दोस्तों इसका जो syllabus है, ऑफिशियल syllabus है, वो मैं आपको अगली वीडियो में ज़रूर बताऊंगा। तो दोस्तों ये वीडियो अगर आपको पसंद आया है, आपके लिए हेल्पफुल रहा है, तो आप इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए। तो दोस्तों फिर से मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में इसी भी प्रकार की लेटेस्ट सूचना के साथ में। अभी के लिए इतना ही, फिर से मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।